श्री परमात्मने नम तू ही तू। इक्यानवे उपनिषद में आता है कि आरंभ में एकमात्र अद्वितीय सत ही विद्यमान था। चदेव सुमेधमग्र आसीदेमेवाद्वितीयम। छांदोग्य सात छः दो एक। वह एक ही सत्स्वरूप परमात्म तत्व एक से अनेक रूप हो गया। एक चदैक्षत बहुस्या प्रजायेति। छांदोग्य शून्य छः तीन तीन दो सौ पाँच काम यत् बहुस्या प्रजायेति। तैततीय दो छः तीन एक चशी सर्वभूतांतरात्मा एकम रूप बाहुधा यह करोति। कठ शून्य दो दो ग्यारह एक से अनेक होने पर भी वे एक ही रहा, उसमें नानात्व नहीं आया। दो तू ही तू एक ने नानास्ति किटलन। बृहदारण्यक शून्य चार चार उन्नीस कठ शून्य दो एक ग्यारह दो एको पाँच पिसन बहुधा यो विभाति। गोपाल पूर्वतापनी उपनिषद तीन यत् साक्षाद प्रोक्षाद ब्रह्म। बृहदारण्यक शून्य तीन चार एक चार सर्वखलविदम ब्रह्म। छांदोग्य तीन चौदह एक पाँच ब्रह्मवेदन विश्वमिदम। मुंडक शून्य तीन दो ग्यारह। इसलिए श्रीमद्भागवत में भगवान ने ब्रह्मा जी से कहा है, अहमेवास्मेवाग्रे नान्यद् यत् सत्सत् परम पशादेह यदेतच्छियोर्वशिषेत सो पाँच महम दो नौ बत्तीस। सृष्टि के पहले भी मैं ही था, मुझसे भिन्न कुछ भी नहीं था। सृष्टि के उत्पन्न होने के बाद जो कुछ भी यह दृश्य वर्ग है, वे हम ही हूँ। तू ही तू ए जो सत्य असत और उससे परे है, वे सब मैं ही हूँ। सृष्टि के बाद भी मैं ही हूँ और इन सब का नाश हो जाने पर जो कुछ बाकी रहता है वे भी मैं ही हूँ। गीता में भी भगवान ने कहा है, एक अहमदिश्व मध्यांच भूतानामन्ते च दस बीस। संपूर्ण प्राणियों आदि में भी मैं ही हूँ, मध्य में भी मैं ही हूँ और अंत में भी मैं ही हूँ। दो सर्गाणामादिरन्तःश्न मध्यं चैवाहम अर्जुन। दस बत्तीस। संपूर्ण सृष्टियों आदि भी मैं ही हूँ, मध्य में भी मैं ही हूँ और अंत में भी मैं ही हूँ। तीन मत परतरे नाण्यत किलिदस्ति। सात मेरे सिवाय इस जगत का दूसरा कोई किंचन मात्र भी कारण तथा कार्य नहीं है। चार वासुदेव सर्वम। सात उन्नीस डतु नहीं तू सब कुछ परमात्मा हो है। पाँच सत सच्चा है अर्जुन। नौ उन्नीस सत और असत भी मैं ही हूँ। छः न तदस्ति बिना यत् स्यान्मया भूत चराचरम। दस छत्तीस वे चर अचर कोई प्राणी नहीं है जो मेरे बिना हो, अर्थात चर अचर सब कुछ मैं ही हूँ। संतों ने भी अपना अनुभव बताते हुए कहा है, एक तू तू करता तू भया, मुझ में रही नहीं, बारी फेरी बली गई, जित देखूं तित तू। दो सब जगीश्वर रूप है, भलो बुरो नहीं कोय।
जैसी जाकी भावना तैसो ही फल होए। तीन सो अनन्य जाके असिमति नट्री हनुमंत। मैं सेवक सचराचर रूप स्वामी भगवंत। मानस किष्किंधा शून्य तीन चार निज प्रभुमय देखें जगत के हिसन करें विरोध। मानस उत्तर शून्य एक सौ बारह ख तू ही तूप। पाँच जड़ चेतन जग जीव जत सकल राम जानी। मानस बाल सात गए बयालीस। गीता में भगवान ने कहा है कि मेरी दो प्रकृतियां हैं, अपरा और परा। पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, मन, बुद्धि तथा अहंकार, यह आठ प्रकार के भेदों वाली भगवान की अपरा प्रकृति है और जीव रूप बनी हुई आत्मा परा प्रकृति है। अपरा और परा ये दोनों भगवान की प्रकृतियां अर्थात शक्तियां हैं। शक्तिमान के बिना शक्ति की स्वतंत्र सत्ता नहीं होती, इसलिए भगवान की शक्ति होने से ये दोनों अपरा और परा भगवान से अभिन्न है। जैसे मनुष्य अपनी शक्ति, ताकत को अपने से भ्रमिरा पोषणलो वायु खौन मनोबुद्धिवच अहजार इति में भिन्ना प्रकृतिरष्टधा अप्रेमितस्त्वय्या प्रकृति विधि में पराम जीवभूत आ महाबाहो यदमन धारते जगतु। गीता सात चार से पाँच। धरतु ही लू अलग करके नहीं दिखा सकता, ऐसे ही अपरा और परा को भगवान से अलग करके नहीं देखा जा सकता। तात्पर्य यह निकला कि अपरा और परा दोनों प्रकृतियां भगवान से अभिन्न होने के कारण भगवान का स्वरूप ही हैं। अनंत ब्रह्मांड में तीन लोक, चौदह भुवन, जड़ चेतन, स्थावर जंगम, थलचर जलचर नभचर, जरगायु जंडज स्वेदज उद्भिज, सात्विक गाजस तामस, मनुष्य, देवता, पितर, गंधर्व, पशु, पक्षी, कौट, पतंग, भूत प्रेत पिशाच, ब्रह्म राक्षस आदि जो कुछ भी देखने, सुनने, पढ़ने, चिंतन करने तथा कल्पना करने में आता है, उसमें अपरा और परा इन दो प्रकृतियों के सिवाय कुछ भी नहीं है। जो देखने, सुनने, पढ़ने, चिंतन करने तथा कल्पना करने में आता है और जिन शरीर इंद्रियां सन बुद्धि अहम के द्वारा देखा, सुना, पढ़ा, चिंतन किया तथा कल्पना किया जाता तू ही तू है, वे सब का सब अपरा है। परंतु जो देखता, सुनता, पढ़ता, चिंतन करता तथा कल्पना करता है, वे परा है। जितने भी शरीर हैं, वे सब के सब अपरा के अंतर्गत हैं और जितने भी जीव हैं, वे सब के सब परा के अंतर्गत हैं। अतः अनंत ब्रह्मांडों के भीतर तथा बाहर और अनंत ब्रह्मांडों के रूप में आठ अपरा, एक परा और एक भगवानु इन दस के सिवाय कुछ नहीं है, अर्थात एक भगवान के सिवाय किंचन मात्र भी कुछ नहीं है। अपरा प्रकृति को मैं, मेरा और मेरे लिए माने से ही जीव को अपरा, जगत, परा, जीव और परमात्मा तीनों अलग अलग दिखाई देते हैं। वास्तव में परमात्मा ही है, प्रकृति है ही नहीं। प्रकृति की तरफ दृष्टि होने से ही प्रकृति है, दृष्टि न हो तो प्रकृति है ही नहीं। दृष्टा भी दृश्य के संबंध से है, साक्षी भी आठ लू ही लू साक्ष्य के संबंध से है।
जब हम अपने को शरीर मानते हैं तब भगवान हमारे लिए संसार बन जाते हैं, अर्थात हमें संसार रूप से दिखने लगते हैं। जब अपरा और परान दोनों प्रकृतियां भगवान की हैं तो फिर उसमें मैं तू का भेद कैसे हो सकता है? अगर हम अपने को देखें तो अपरा और परा के सिवाय हम कुछ नहीं हैं। हमारे शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि और अहम, ये सब अपरा हैं और हम स्वयं जीव रूप से परा हैं। परा अपरा दोनों भगवानों की प्रकृतियां हैं, अत केवल भगवान ही रहे, हमारी स्वतंत्र सत्ता नहीं रही। मैं नाम से कुछ नहीं रहा। प्रकृति और प्रकृति वाला, शक्ति और शक्तिमान, एक होते हुए भी दो हैं और दो होते हुए भी एक हैं। एक ही अनेक रूप से दिखता है और अनेक रूप से दिखते हुए भी वह एक है। भगवान कहते हैं, तू ही तू चार मनसा वचसा दृष्टया गृहाते उनर्पीन्द्रिय अहप्पेव नमतो उयदिति बुद्धिध्वम जजनसा। श्रीमद्भा शून्य ग्यारह तेरह चौबीस। मन से, वाणी से, दृष्टि से तथा अन्य इंद्रियों से जो कुछ शब्द, स्पर्श, रूप, रूप, गंध आदि ग्रहण किया जाता है, वे सब मैं ही हूँ। अतः मेरे सिवाय अन्य कुछ भी नहीं है। यह सिद्धांत आप विचारपूर्वक शीघ्र समझ लें अर्थात स्वीकार कर लें। आत्मैव तदिदं विश्व सृजते सृजति प्रभु ज्रायते जाति विश्वात्मा ह्यते हरतीश्वर है। प्रीमधा शून्य एक सौ इकसठ अट्ठाईस छः। जो कुछ प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष वस्तु है वे सर्वशक्तिमान परमात्मा ही हैं। वे परमात्मा हो विश्व बनाते हैं और वे ही विश्व बनते हैं। वे ही विश्व के रक्षक हैं और वे ही रक्षित हैं। वे ही सर्वात्मा भगवान विश्व का संहार करते हैं और जिसका संहार होता है वह विश्व भी वही है। दस्तू ही तू तैत्तिरीयोपनिषद में आया है, अहमनम अहमतनम अहमनम अहमनादो पांच अमनादो पांच हमनाद तीन दस छः। अन्न भी मैं ही हूँ और अन्न को खाने वाला भी मैं ही हूँ। संसार को सत्ता देकर उसको अपना मानने और दस की आवश्यकता का अनुभव करने से मनुष्य को परमात्मा से दूरी, भेद और भिन्नता दिखती है। इसलिए साधक को चाहिए कि वह भगवान को अपना माने और उनकी आवश्यकता का अनुभव करे। इन दो बातों का पालन करने से ही साधक का संसार से संबंध विच्छेद हो जाएगा और परमात्मा से समीपता, अभेद तथा अभिन्नता का अनुभव हो जाएगा। तात्पर्य यह हुआ कि साधक जब तक परमात्मा के सिवाय अन्य कुछ भी सत्ता मानता है, तब तक उसकी परमात्मा से दूरी, भेद तथा भिन्नता बनी रहती है। एक परमात्मा के सिवाय कुछ नहीं है। इस तू ही तू उन्नीस वास्तविकता का अनुभव होने पर दूरी, भेद तथा भिन्नता मिट जाती है और साधक साध्य में लीन हो जाता है। तीन। सब कुछ भगवान ही है। वह गीता का सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत है और इसका अनुभव करने वाले को भगवान ने अत्यंत दुर्लभ महात्मा कहा है। वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभ। गौता सात।
उन्नीस। श्रीमद्भागवत में भगवान ने कहा है, अभौन हि सर्वकल्पान आसशी चीनो मतुमम मधावह सर्वभूतेषु मनोवाकाय वृत्ति भी। ग्यारह। उनतीस। उन्नीस। मेरी प्राप्ति जितने साधन हैं उनमें मैं सबसे श्रेष्ठ साधन यही समझता हूँ कि समस्त प्राणियों और पदार्थों में मन, वाणी तथा शरीर के बर्ताव में मेरी ही भावना की जाए। शदो तू ही तू उपनिषदों में इस बात को समझाने के लिए तीन दृष्टांत दिए गए हैं, सोने का, लोहे का और मिट्टी का। जैसे सोने के अनेक गहने होते हैं, उन गहनों की आकृति, नाम, रूप, तौल, उपयोग, मूल्य आदि अलग अलग होने पर भी उनमें सोना एक ही होता है। लोहे के अनेक अस्त्र शस्त्र होते हैं, पर उनमें लोहा एक ही होता है। मिट्टी के अनेक बर्तन होते हैं, पर उनमें मिट्टी एक ही होती है। ऐसे ही भगवान से उत्पन्न हुई सृष्टि में अनेक प्राणी, पदार्थ आदि होने पर भी उनमें भगवान एक ही है। सोने से बने हुए गहनों में सोना प्रत्यक्ष दिखता है, लोहे से बने हुए अस्त्र शस्त्रों में लोहा प्रत्यक्ष दिखता है और मिट्टी से बने हुए बर्तनों में मिट्टी प्रत्यक्ष दिखती है, परंतु परमात्मा से बने हुए संसार में परमात्मा प्रत्यक्ष नहीं दिखते। इसलिए सब कुछ परमात्मा ही है। इस बात को समझाने के लिए गेहूं के खेत का तू ही तू तेरह दृष्टांत दिया जाता है। किसान लोग गेहूं की हरी भरी खेती को भी गेहूं ही कहते हैं। खेती को गाय खा जाती है तो वे कहते हैं कि तुम्हारी गाय हमारा गेहूं खा गई, जबकि गाय ने गेहूं का एक दाना भी नहीं खाया। खेत में भले ही गेहूं का एक दाना भी दिखाई न दे, पर यह गेहूं है, इसमें किसान को किंचन मात्र भी संदेह नहीं होता। कोई शहर में रहने वाला व्यापारी हो तो वे उसको गेहूं नहीं मानेगा, प्रत्युत कहेगा कि यह तो घास है, गेहूं कैसे हुआ? मैंने बोरे के बोरे गेहूं खरीदा और बेचा है, मैं जानता हूं कि गेहूं कैसा होता है। परंतु किसान यही कहेगा कि यह वह घास नहीं है जिसको पशु खाया करते हैं, यह तो गेहूं है। कारण कि आरंभ में बीज के रूप में गेहूं ही था और अंत में भी इसमें से गेहूं ही निकलेगा। अत बीच में खेती रूप से यह गेहूं ही है। जो आरंभ और अंत में होता तू ही तू है, वह बीच में भी होता है। यह सिद्धांत है। यस्तु यस्थादिरन्तश्चन सवै मध्यां च तस्य सन। श्रीमधा शून्य एक सौ पंद्रह चौबीस सत्रह। भगवान संपूर्ण सृष्टि के आदि बीज हैं। यच्चापि सर्वभूतानां बीज तदहम अर्जुन न तदस्ति विना यत्स्यान्मया भूतां चराचरम। गीता दस उनतालीस। हे अर्जुन, संपूर्ण प्राणियों का जो बीज मूल कारण है वह बीज मैं ही हूँ, क्योंकि वह चर अचर कोई प्राणी नहीं है जो मेरे बिना हो, अर्थात चर अचर सब कुछ मैं ही हूँ। सांसारिक बीज तो वृक्ष से पैदा होता है और फिर वृक्ष को पैदा करके स्वयं नष्ट हो जाता है, पर भगवान पैदा नहीं होते और अनंत सृष्टियों को पैदा करके भी स्वयं ज्यों के त्यों रहते हैं। इसलिए भगवान ने अपने को सनातन और अव्यय बीज कहा है। तू ही तू बीज मा सर्वभूतानां विधि पार्थ सनातनम। गीता सात एक सौ एक प्रभव प्रलय स्थान निधान बीजमव्ययम गोता नौ अठारह। आम के बगीचे में आम का एक फल भी न हो तो भी वह बगीचा आम का ही कहलाता है, कारण कि पहले भी आम के बीज थे, फिर उनसे वृक्ष उत्पन्न हुए और अंत में उनमें आम ही निकलेंगे, इसलिए बीच में भी वह आम का ही बगीचा कहलाता है। लौकिक बीज से तो एक ही प्रकार की खेती होती है, जैसे गेहूं के बीज से गेहूं ही पैदा होता है, बाजरे से बाजरा ही पैदा होता है, ज्वार से ज्वार ही पैदा होता है, मक्के से मक्का हो पैदा होता है, आम से आम ही पैदा होता है, आदि आदि। सबके बीज अलग अलग होते हैं, परंतु भगवान रूपी बीज इतना विलक्षण है कि उस एक ही बीज से अनंत भेदों वाली सृष्टि पैदा हो जाती है। सात हजार तीन सौ साठ तू ही तू दो सोलह तू ही लु सर्वयोनिषु कौन्तेय मूर्त संभवन्त्या तासा ब्रह्महद्यो निरहन बीज प्रद पिता गीता चौदह चार। हे कुंती नंदन, संपूर्ण योनियों में प्राणियों के जितने शरीर पैदा होते हैं उन सब की मूल प्रकृति तो माता है और मैं बीज स्थापन करने वाला पिता हूँ। सृष्टि से पहले भी परमात्मा थे। सदैव सोमेदमग्र आसीदेक में बाद द्वितीयम छांदोग्य शून्य छः दो एक और अंत में भी परमात्मा ही रहेंगे। शिष्यते शेष सनग श्रीमधा शून्य दस तीन पच्चीस। फिर बीच में दूसरा कहाँ से आया? सोने के गहनों में सोना दिखता है और गेहूं की खेती में गेहूं नहीं दिखता। इसका तात्पर्य दिखने या न दिखने में नहीं है, प्रत्युत तत्व को एक बताने में है। सभी दृष्टांतों का तात्पर्य है कि तत्व एक ही है, चाहे दिखे या न दिखे। भगवान कहते हैं, तू ही तू सत्रह अमृत चैव मृत्यु सद सच्चा है अर्जुन गौता नौ उन्नीस। अमृत भी भगवान का स्वरूप है, मृत्यु भी भगवान का स्वरूप है, सत भी भगवान का स्वरूप है, असत भी भगवान का स्वरूप है। सुंदर पुष्प खिले हों, सुगंध आ रही हो तो वह भी भगवान का स्वरूप है, और मांस, हड्डियां, मैला पड़ा हो, दुर्गंध आ रही हो तो वह भी भगवान का स्वरूप है। भगवान ने राम, कृष्ण आदि रूप भी धारण किए और मत्स्य, कच्छप, बरह आदि रूप भी धारण किए। वे कोई भी रूप धारण करें हैं तो भगवान ही। वे चाहे किसी भी रूप में आए, उनकी मर्जी है। जे जैसा रूप धारण करते हैं वैसी ही लीला करते हैं। वराह, सुअर का रूप धारण करके वे वराह की तरह लीला करते हैं, मनुष्य का रूप धारण करके वे मनुष्य की तरह लीला करते हैं। नरसिंह रूप से वे प्रहलाद जी को डांटते हैं। अठारह तू ही तू भगवान उत्तर ऋषि से कहते हैं, धर्म संरक्षणार्थाय धर्म संस्थापनाय च तैस्ते विशेष रूपेषु त्रिषु लोकेषु भार्गव। महाभारत आश्चर्य छह चौवन तेरह से चौदह। मैं धर्म की रक्षा और स्थापना के लिए तीनों लोकों में बहुत सी योनियों में अवतार धारण करके उन उन रूपों और वेशों द्वार तदनुरूप बर्ताव करता हूँ। भगवान सत्ययुग में सत्ययुग की लीला करते हैं, कलयुग में कलयुग की लीला करते हैं। कोई पाप अन्याय करता हुआ दिखे तो समझना चाहिए कि भगवान कलयुग की लीला कर रहे हैं।
वे कोई भी रूप धारण करके कैसी ही लीला करें, हमारी दृष्टि उनको छोड़कर कहीं जानी ही नहीं चाहिए। भगवान कहते हैं, यो मां पश्यति सर्वत्र सर्वचमयि पश्यति तस्याहै न प्रणश्यामि स च मे न प्रणयति। गीता छः तीस। तू ही तू उन्नीस जो सब में मुझे देखता है और मुझ में सबको देखता है, उसके लिए मैं अदृश्य नहीं होता और वह मेरे लिए अदृश्य नहीं होता। जैसे सब जगह बर्फ ही बर्फ पड़ी हो तो बर्फ कैसे छिपेगी? बर्फ के पीछे बर्फ रखने पर भी बर्फ ही दिखेगी। ऐसे ही जब सब रूपों में भगवान ही हो तो भगवान कैसे छिपेंगे? कहाँ छिपेंगे? किसके पीछे छिपेंगे? तात्पर्य है कि एक परमात्मा ही परमात्मा परिपूर्ण है। उस परमात्मा में न मैं है, न तू है, न यह है, न वह है, न भूत है, न भविष्य है, न वर्तमान है, न सर्ग महासर्ग है, न प्रलय महाप्रलय है, न देवता है, न मनुष्य है, न राक्षस है, न पशु है, न पक्षी है, न प्रेत है, न पिशाच है, न जड़ है, न चैतन्य है, न स्थावर है, न जंगम है। एक परमात्मा के सिवाय कुछ भी नहीं है। वे एक ही अनेक रूपों में बने हुए हैं, वे एक ही अनंत रूपों में भासित हो रहे हैं। बीस तू ही तू चार सब कुछ भगवान ही है। यह बात हमें दिखे चाहे न दिखे, हमारे जाने में आए चाहे न आए, हमारे अनुभव में आए चाहे न आए, पर हम दृढ़ता से इस बात को स्वीकार कर लें कि वास्तव में बात यही सच्ची है। कमी है तो हमारे माने में कमी है, वास्तविकता में कमी नहीं है। सब कुछ भगवान ही है ऐसा अनुभव करने के लिए क्रिया और पदार्थ की आवश्यकता नहीं है, प्रत्युत केवल भाव का आवश्यकता है। हमें केवल अपनी भावना बदलनी है। जब साधक की अभ्यंतर वृत्ति हो तब एक भगवान के सिवाय कुछ नहीं है, और जब साधक की बाह्य वृत्ति हो तब जो कुछ दिखे वे भगवान की ही लीला है। भगवान की अपरा प्रकृति के सम्मुख होने से ही हमारी भगवान से विमुखता हो गई है। अगर हमें अपराध से विमुख हो जाएं और तू ही तू ही के जिसकी अपरा प्रकृति है उसके भगवान के सम्मुख हो जाएं तो वास्तविकता का अनुभव हो जाएगा। मामे वे प्रपच्यन्ते माया मेता तरन्ति ते। गीता सात चौदह। भगवान कहते हैं, ये चैव सात्विक भावा राजसास्ताम साइच्ये मते वेति तान विद्धि न त्वह तेषु ते मघ्रि। गीता सात बारह। जितने भी सात्विक भाव हैं और जितने भी राजस तथा तामस भाव हैं वे सब मुझ में ही रहते हैं, ऐसा समझो। परंतु मैं उनमें और वे मुझ में नहीं हैं। न त्वह तेषु ते मत्थि कहने का तात्पर्य है कि तुम गुणों में उलझो मत। भगवान तो सब में ही हैं, वे गुणों में भी हैं, पर गुणों में उलझने से हम उनसे दूर हो जाते हैं। यदि हम भगवान को सत्ता और महत्ता न देकर गुणों को सत्ता और महत्ता देंगे तो हम जन्म मरण में चले। श्रतु ही तु जायगे कारणन गुण सड्रों से सदसदो न जन्म सुगीता तेरह इक्कीस। जैसे गेहूं के खेत में गेहूं ही मुख्य होता है, पति डंठल नहीं। गेहूं के पौधे में जड़ तामस है, डंठल राजस है, सिटा सात्विक है और गेहूं दाना गुणातीत है।
किसान का उद्देश्य केवल गेहूं को प्राप्त करने का ही होता है। गेहूं को प्राप्त करने के लिए ही वे सारी मेहनत करता है, खेती में जल खाद आदि डालता है। गेहूं प्राप्त होने के बाद उसका पत्ती डंठल से कोई मतलब नहीं रहता, क्योंकि उसकी दृष्टि में पत्ती डंठल का कोई महत्व नहीं है। इसी तरह साधक का उद्देश्य भी केवल भगवान का ही होता है, सात्विक राजस तामस तीनों गुणों का नहीं। जैसे गेहूं से पैदा होने पर भी पति डंठल से किसान का कोई प्रयोजन नहीं होता, ऐसे ही भगवान से उत्पन्न होते पर भी सात्विक राजस तामस भावों से साधक का कोई प्रयोजन नहीं होता। जैसे बालक मिट्टी का खिलौना चाहता है तुडी तू शतीन तो पिताजी रुपए खर्च करके भी उसके लिए मिट्टी का खिलौना लाकर देते हैं। ऐसे ही हम संसार को चाहते हैं तो भगवान संसार रूप में हमारे सामने आ जाते हैं। हम शरीर बनते हैं तो भगवान विश्व बन जाते हैं। शरीर बने के बाद फिर विश्व से भिन्न कुछ भी जाने में नहीं आता, यह नियम है। सब कुछ भगवान है, इसका चिंतन नहीं करना है, प्रत्युत इसको स्वयं से स्वीकार करना है। स्वीकार करते ही हमारी दृष्टि बदल जाएगी। दृष्टि में ही सृष्टि है। हमारी दृष्टि बदलेगी तो सारी सृष्टि बदल जाएगी। इसलिए अपनी दृष्टि ऐसी बनाओ कि सब रूपों में भगवान ही दिखने लग जाएं। यही सच्ची आस्तिकता है। भक्तराज ध्रुव का कहते हैं, भूमि रापोड अनलो वायु खौन मनोबुद्धरिव च भूतादिरादि प्रकृतिर्यस्य रूपम न तो पांच स्मितम। भविष्णु पुराण एक ग्यारह दशमलव पाँच एक। तू ही तू पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मन, बुद्धि, अहंकार और मूल प्रकृति, ये सब जिनके रूप हैं, उन भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ। अगर हमारे भीतर राग द्वेष होते हैं तो हमने सब कुछ भगवान है यह बुद्धि से सीखा है, स्वयं से स्वीकार नहीं किया है। बुद्धि से सीखने पर कल्याण नहीं होता, प्रत्युत स्वयं से स्वीकार करने पर कल्याण होता है। जब सब कुछ भगवान ही है तो फिर राग द्वेष कौन करे और किससे करे? निज प्रभु में देखें जगत के हिसन करें विरोध। मानस उत्तर शून्य एक सौ बारह ख पाँच। शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि से जो भी सात्विक, राजस और तामस भाव, क्रिया, पदार्थ आदि ग्रहण किए जाते हैं, वे सब भगवान ही हैं। मन की स्फुरणा मात्र भगवान ही है। संसार में अच्छा बुरा, शुद्ध अशुद्ध, शत्रु मित्र, दुष्ट सज्जन, तू ही तू पच्चीस पापात्मा पुण्यात्मा आदि जो कुछ भी देखने, सुनने, कहने, सोचने, समझने आदि में आता है, वे सब का सब केवल भगवान ही है। शरीर शरीरी, क्षेत्र क्षेत्र, अपरा परा, अक्षर अक्षर आदि सब केवल भगवान ही है। जब सब कुछ भगवान ही है तो फिर उसमें मैं कहाँ से आए? मैं है ही नहीं, केवल तू ही तू है। तू तू करता तू भया, मुझ में रही नहीं। बारी फेरी बली गई, जित देखूं तित तू, अब भगवान की प्राप्ति में देरी किस बात की है? भगवत प्राप्ति तत्काल होने वाली वस्तु है। मान लो कि हम एक नदी को देख रहे हैं। किसी जानकार व्यक्ति ने हमारे से कहा कि यह नदी गजाजी है। यह सुनते ही हमारी भावना बदल गई, दृष्टि बदल गई। इसमें देरी क्या लगी? परिश्रम, अभ्यास, क्या करना पड़ा? किस क्रिया और पदार्थ की आवश्यकता पड़ी? सब छब्बीस तू ही तू कुछ भगवान ही है। इस वास्तविक बात को स्वीकार करने के लिए न कोई ग्रंथ पढ़ना है, न कोई ध्यान करना है, न कोई चिंतन करना है, न श्रवण मनन निदिध्यासन करना है, न आंख मीचनी है, न कान मूंदने हैं, न नाक दबानी है, न जंगल में जाना है, न गुफा में जाना है, न हिमालय में जाना है। अपनी सत्ता को भी अलग न रखकर भगवान में मिला देना है। मैं और मेरा को छोड़कर तू और तेरा को स्वीकार करना है। फिर तेरा भी न रहे, प्रत्युत तू ही तू रह जाए। मैं की जगह भी केवल भगवान ही रह जाए। यह सिद्धांत है कि जो वस्तु सब समय में मौजूद होती है, उसकी प्राप्ति के लिए भविष्य की अपेक्षा नहीं होती, और जो वस्तु सब जगह मौजूद होती है, उसकी प्राप्ति किसी क्रिया तथा पदार्थ से नहीं होती। कहीं जाने से जो परमात्मा मिलेंगे, वे ही परमात्मा जहाँ हम हैं, वहाँ पूरे तू ही लू सत्ताईस के पूरे हैं। कहीं जाने की, कुछ बदलने की जरूरत नहीं है, केवल मन बदलने की जरूरत है। उनकी प्राप्ति की सच्ची चाहना होनी चाहिए। उनकी प्राप्ति केवल इच्छा मात्र से होती है। जो केवल परमात्मा की प्राप्ति चाहता है, उसको तत्काल प्राप्ति होती है। देरी उसको लगती है जिसको इच्छा की कमी के कारण देरी सही है। जो वस्तु दूर हो, उसकी प्राप्ति के लिए मार्ग होता है। जो वस्तु सर्वव्यापक हो, सब जगह परिपूर्ण हो, उसको प्राप्ति के लिए मार्ग नहीं होता। उसकी प्राप्ति केवल चाहना से होती है। चाहना मात्र से केवल परमात्मा ही मिलते हैं और कोई वस्तु नहीं मिलती। परमात्मा अद्वितीय है तो उनकी चाहना भी अद्वितीय होनी चाहिए। संसार की प्राप्ति चाहना मात्र से नहीं होती, संसार की प्राप्ति करने से होती है, परमात्मा की प्राप्ति न करने से होती है। मूल में साधकों के भीतर परमात्मा की लालसा अट्ठाईस तू ही तू होनी चाहिए। अगर भीतर से संसार अच्छा लगता है, संसार की लालसा है तो परमात्मा प्राप्त नहीं हो सकती। जैसे जिसके भीतर प्यास होती है उसी को जल दिखता है, ऐसे ही जिसके भीतर संसार की प्यास, लालसा है, उसको संसार दिखता है, और जिसके भीतर परमात्मा की प्यास है उसको परमात्मा दिखते हैं। प्यास ना हो तो वस्तु सामने रहते हुए भी नहीं दिखती। परमात्मा को प्यास हो तो जगत लुप्त हो जाता है और जगत की प्यास हो तो परमात्मा लुप्त हो जाते हैं। जिसके भीतर जगत की प्यास है वह जगत का निर्माण कर लेता है। यह बंधारते जगत, गीता सात पाँच। और जिसके भीतर परमात्मा की प्यास है वे परमात्मा की खोज कर लेता है। तत्व पद तत्परिमार्गितव्यम, गीता पंद्रह चार। जगत की प्यास होने से जगत ना होते हुए भी मृगमरीचिका की तरह दिखने लग जाता है और परमात्मा की सुहिजतु उनतीस प्यास होने से परमात्मा न दिखने पर भी दिखने लग जाता है। परमात्मा की प्यास जागृत होने पर साधक को भूतकाल का चिंतन नहीं होता, भविष्य की आशा नहीं रहती और वर्तमान में उसको प्राप्त किए बिना चैन नहीं पड़ता। छः। अपरा, परा और परमात्मा, इन तीनों में अपरा और पर तो जाने का विषय है, पर परमात्मा जाने का विषय नहीं है, प्रत्युत माने का विषय है। उनको माना ही जा सकता है, जाना नहीं जा सकता। रचना अपने रचयिता को कैसे जान सकती है? कार्य अपने कारण को कैसे जान सकता है? इसलिए गीता में भगवान ने कहा है, वेदाई समतीतानि वर्तमानानि चार्जुन भविष्यांचि भूतानि मातु वेत्ता कनश्च डैश सात छब्बीस। है अर्जुन, जो प्राणी भूतकाल में हो चुके तीस तू ही तू है तथा जो वर्तमान में हैं और जो भविष्य में होंगे, उन सब प्राणियों को तो मैं जानता हूँ, पर मुझे कोई भी नहीं जानता। न मैं विदुः सुरगणा प्रभवन न महर्षयः अहमाद ई देवाना महर्षीणा च सर्वश। दस दो। भेरे प्रकट होने को न देवता जानते हैं और न महर्षि, कईयों की मैं सब प्रकार से देवताओं और महर्षियों का आदि हूँ। जैसे अपने माता पिता को हम जान नहीं सकते, प्रत्युत मान ही सकते हैं, क्योंकि जन्म लेते समय हमने उनको देखा ही नहीं, देखना संभव ही नहीं। ऐसे ही परमात्मा को भी हम जान नहीं सकते, प्रत्युत मान ही सकते हैं। माता की अपेक्षा भी पिता को जानना सर्वथा असंभव है, क्योंकि माता से जन्म लेते समय तो हमारा शरीर बन चुका था, पर पिता से जन्म लेते समय हमारी शरीर की सत्ता ही नहीं थी। तू ही लु उनतालीस भगवान संपूर्ण संसार के पिता हैं। अहं बीज प्रदय पिता, गीता चौदह चार, पिता मस्य जगत, गीता नौ सत्रह, पिता से लोकस्य चराचरस्य, गीता एक सौ पंद्रह तैतालीस, ममे बांशो जीव लोके, गीता पंद्रह सात। इसलिए परमात्मा को माना ही जा सकता है, उनको जानना सर्वथा असंभव है। जैसे माता पिता को माने बिना हम रह सकते ही नहीं। अगर हम अपनी शरीर की सत्ता मानते हैं तो माता पिता की सत्ता मानी ही पड़ेगी। ऐसे ही परमात्मा को माने बिना हम रह सकते ही नहीं। अगर हम अपनी सत्ता होनापन मानते हैं तो परमात्मा की सत्ता मानी ही पड़ेगी। कारण के बिना कार्य कहाँ से आया? परमात्मा के बिना हम स्वयं कहाँ से आए? जैसे हम नहीं हैं इस तरह अपने होने पर का कोई निषेध या खंडन नहीं कर सकता, ऐसे ही परमात्मा नहीं है इस सब तरह परमात्मा के होने अपना का भी कोई निषेध या खंडन नहीं कर सकता। तीन सौ बत्तीस तू ही लू सब कुछ भगवान ही है, यह मान ही सकते हैं, जान नहीं सकते, क्योंकि यह समझ के अंतर्गत नहीं आता, प्रत्युत समझ बुद्धि इसके अंतर्गत आती है। सात। सब कुछ भगवान ही है, इसका अनुभव करने के तीन चरण हैं, जो क्रमशः इस प्रकार हैं। एक, सब कुछ भगवान का ही है। दो, सब कुछ भगवान हो है। तीन, भगवानों के सिवाय कभी कुछ हुआ ही नहीं। देखने सुनने में जो कुछ आता है वह सब मिलने और बिछुड़ने वाला है।
जो मिला है वह भी छूट जाएगा, इसमें किंचन मात्र भी संदेह नहीं है। अनंत ब्रह्मांडों से तिल जितनी कोई वस्तु भी हमारी नहीं है। जो कुछ देखने सुनने में आता है वे सब अपरा प्रकृति है जो भगवान की है। भगवान ने अपरा प्रकृति को तू ही तू तैंतीस भी मेरी प्रकृति कहा है। हजार इति में भिन्ना प्रकृतिर्था, गीता सात चार, और परा प्रकृति को भी मेरी प्रकृति कहा है। प्रकृति के धि में पराम, गीता पचहत्तर। फिर हमारी क्या वस्तु हुई? सब कुछ भगवान का ही हुआ। अत जो कुछ दिखता है वह हमारा नहीं है, प्रत्युत भगवान का है। यह दृढ़ता से स्वीकार कर लें तो हमारा साधन शुरू हो जाएगा। जब तक हम मिले हुए को अपना मानते रहेंगे तब तक साधन शुरू नहीं होगा। मिले हुए को अपना मानते रहने से न तो विवेक दृढ़ होता है और न विश्वास ही दृढ़ होता है। इसलिए संतों ने, भक्तों ने कभी संसार को अपना नहीं माना, प्रत्युत के बजाय भगवान को ही अपना माना। मैं तो पगृथर गोपाल, दूसरों न कोई मैं भी हमारा नहीं है, प्रत्युत भगवान का ही है। शरीर, इंद्रियां, मत, बुद्धि, प्राण आदि सब भगवान के हो हैं। चौंतीस तू ही तू मेरा कुछ नहीं है, सब कुछ भगवान का ही है। इस सत्य की स्वीकृति होते ही सब कुछ भगवान ही है, यह सत्य प्रकट हो जाएगा। कारण कि यह जगत केवल जीव की कल्पना है। जगत न तो महात्मा की दृष्टि में है और न परमात्मा की दृष्टि में है, प्रत्युत जीवात्मा की दृष्टि में है। महात्मा की दृष्टि में सब कुछ भगवान ही है। वासुदेव है सर्वम, गीता सात उन्नीस। भगवान की दृष्टि में सतु अस्त सब कुछ वे ही हैं, सत सच्चा है अर्जुन, गीता नौ उन्नीस। परंतु जीव ने अपने राग द्वेष के कारण जगत को अपनी बुद्धि में धारण कर रखा है। यह धार्यते जगत, गीता सात पाँच। वास्तव में जगत का नामो निशान भी नहीं है। संपूर्ण देश, काल, वस्तु, व्यक्ति, अवस्था, घटना, परिस्थिति आदि में केवल भगवान ही भगवान परिपूर्ण है। अगर यह बात हमारी समझ में नहीं आती तो हमारी समझ में कमी है, तत्व में कमी नहीं। तू ही तू पैंतीस है। भले ही हमारी समझ में न आए, पर सच्ची बात सच्ची ही रहेगी, झूठी कैसे हो जाएगी? साधक कुछ भी करे, अंत में उसे सच्ची बात को स्वीकार करना ही पड़ेगा। वासुदेव सर्वम का अनुभव होने के बाद फिर सर्वम भी नहीं रहता, प्रत्युत केवल वासुदेव वह रह जाता है। इसी को श्रीमद् भागवत में आत्यंतिक प्रलय कहा गया है, बारह चार तेईस चौंतीस। और इसी को गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने परम विश्राम कहा है। पायो परम विश्रामु, मानस, उत्तर शून्य एक सौ तीस तीन। जैसे जब तक गेहूं की खेती रहती है तब तक पति डंठल दिखते हैं, अंत में पति डंठल नहीं रहते, केवल गेहूं रह जाता है। तात्पर्य यह हुआ कि केवल वासुदेव ही वासुदेव विद्यमान है, अन्य कुछ है ही नहीं, कभी हुआ ही नहीं, कम भी होगा ही नहीं, कभी हो सकता ही नहीं। इससे सिद्ध हुआ कि एक परमात्मा के सिवाय इच्छे तू ही लू कोई चीज कभी पैदा हुई ही नहीं।
इस स्थिति का वर्णन नहीं हो सकता, क्योंकि वर्णन करने वाला कोई व्यक्ति रहता ही नहीं। भगवान कहते हैं, सर्व ब्रह्मात्मकम तस्य विद्या उपांच गरीपश्यनुप्रमेत सर्वतो मुक्त संशय। श्रीमधा शून्य एक सौ पंद्रह उनतीस अठारह। जब सब में परमात्मा बुद्धि की जाती है, तब सब कुछ परमात्मा ही है, ऐसा दिखने लगता है। फिर इस परमात्म दृष्टि से भी उपराम होने पर संपूर्ण संशय स्वतः निवृत्त हो जाते हैं। उपरमेत पद का तात्पर्य है कि साधक सब कुछ भगवान ही है, इस वृत्ति से भी उपराम हो जाता है, इस वृत्ति को भी छोड़ देता है, क्योंकि उसकी दृष्टि में सब कुछ रहता ही नहीं। इसलिए वृत्ति छूटने पर एक भगवान ही रह जाते हैं। तात्पर्य है कि भक्त सर्वत्र परिपूर्ण भगवान के शरणागत होकर अपने आप को भी तू ही तू सैंतीस भगवान में ही लीन कर देता है। फिर शरणागत नहीं रहता, केवल शरण्य रह जाते हैं। मैं नहीं रहता, केवल भगवान रह जाते हैं। यही असली शरणागति है। ऐसी शरणागति के बाद फिर परम प्रेम की प्राप्ति होती है। मदभक्ति लभते पराम। गीता अठारह चौवन। भगवान अपनी इच्छा से प्रेम लीला के लिए एक से दो हो जाते हैं। हैते मोहाय बुद्धात पराग जाते खोथे मनीषा। भक्त्यर्थ कल्पितम स्तरीकृतन द्वैतमद्वैताप्य सुंदरम। बोधसार भक्तिट बयालीस तत्वबोध से पहले का द्वैत तो मोह में डालता है, पर बोध हो जाने पर भक्त के लिए स्वीकृत द्वैत अद्वैत से भी अधिक सुंदर होता है। भगवान की इच्छा से होने वाला यह प्रेम प्रतिक्षण वर्धमान होता है। इसलिए कभी भक्त और भगवान एक हो जाते हैं और कभी दो हो जाते हैं। प्रेम में यह मिलना और अलग अड़तीस तू ही तू होना, मिलन और विरह भगवान की इच्छा से ही होता है, भक्त की इच्छा से नहीं। इस प्रेम की मांग मुक्त महापुरुषों में भी देखी जाती है। कारण कि योग और बोध की प्राप्ति होने पर तो सूक्ष्म अहम रहता है, पर प्रेम की प्राप्ति होने पर इस सूक्ष्म अहम का भी सर्वथा अभाव हो जाता है। तभी कहा है, प्रेम भक्ति जल बिनु रघुराई, अभी अमलंक बहतु रंजाई। मानस उत्तर शून्य उनचास तीन। उपसंहार। यह जगत भगवान का आदि अवतार है। आद्योश्वत्तार पुरुष परस्य श्रीमधा शून्य दो छः इकतालीस। एक परमात्मा ही अनेक रूप बन जाते हैं और फिर अनेक रूप का त्याग करके एक रूप हो जाते हैं। अनेक रूप से होने पर भी वे एक ही रहते हैं। यह सूक्ष्म अहम जन्म मरण देने वाला तो नहीं होता, पर मतभेद पैदा करने वाला होता है। इस सूक्ष्म अहम के कारण ही आचार्यों में तथा उनके दर्शनों में मतभेद रहता है। तू ही तू उनतालीस वे एक रहें या अनेक हो जाए, यह उनकी मर्जी है, उनकी लीला है। एक सोने के सैकड़ों गहने बन जाएं और फिर गहने पुनः सोना हो जाए, यूं अथवा एक खाड़ के सैकड़ों खिलौने बन जाए और फिर खिलौने पुनः खाड़ हो जाए, फर्क क्या पड़ा? ऐसे ही भगवान कुछ भी बन जाए, फर्क क्या पड़ा? तत्व एक ही है और एक ही रहेगा। उस एक तत्व के सिवाय कभी कुछ हुआ नहीं, है नहीं, होगा नहीं, हो सकता ही नहीं।
एकमात्र भगवान ही थे, भगवान ही हैं और भगवान ही रहेंगे। वे एक ही भगवान प्रेमी और प्रेमास्पद का रूप धारण करके प्रेम को लीला करते हैं। उस प्रतिक्षण वर्तमान परम प्रेम की प्राप्ति में ही मानव जीवन की पूर्णता है। कॉम शून्य घटन पांच भगवान आज ही मिल सकते हैं। परमात्मा प्राप्ति बहुत सुगम है, इतना सुगम दूसरा कोई काम नहीं है। परंतु केवल परमात्मा की ही चाहना रहे, साथ में दूसरी कोई भी चाहना न रहे। कारण कि परमात्मा के समान दूसरा कोई है ही नहीं। जैसे परमात्मा अनन्य है, ऐसे ही उनकी चाहना भी अनन्य होनी चाहिए। सांसारिक भोगों के प्राप्त होने में तीन बातें होनी जरूरी हैं: इच्छा, उद्योग और प्रारब्ध। पहले तो सांसारिक वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा होनी चाहिए, फिर उसकी प्राप्ति के लिए कर्म करना चाहिए। कर्म करने पर भी उसकी प्राप्ति तब होगी जब उसके मिलने का प्रारब्ध होगा। अगर प्रारब्ध नहीं होगा तो इच्छा रखते हुए और उद्योग करते हुए नत्वत समुपांस्त्यभ्यधिक कुतो उइयो लोकत्रय उपप्रतिम प्रभाव गोता ग्यारह तैतालीस। हे अनंत प्रभावशाली भगवान, इस जिलों में आपके समान भी दूसरा कोई नहीं है, फिर आपसे अधिक तो हो ही कैसे सकता है। भगवा आजन ही मिल सकते हैं, इकतालीस भी वस्तु नहीं मिलेगी। इसलिए उद्योग तो करते हैं नफे के लिए, पर लग जाता है घाटा। परंतु परमात्मा की प्राप्ति इच्छा मात्र से होती है, उसमें उद्योग और प्रारब्ध की जरूरत नहीं है। परमात्मा के मार्ग में घाटा कभी होता ही नहीं, नफा ही नफा होता है। एक परमात्मा के सितराय कोई भी चीज इच्छा मात्र से नहीं मिलती। कारण यह है कि मनुष्य शरीर परमात्मा की प्राप्ति के लिए ही मिला है। अपनी प्राप्ति का उद्देश्य रखकर ही भगवान ने हमारे को मनुष्य शरीर दिया है। दूसरी बात, परमात्मा सब जगह है। सुई की तीखी नोक टिक जाए, इतनी जगह भी भगवान से खाली नहीं है। अत उनकी प्राप्ति में उद्योग और प्रारब्ध का काम हो नहीं है। कर्मों से वह चीज मिलती है जो नाशवान होती है। अविनाशी परमात्मा कर्मों से नहीं मिलते, उनकी प्राप्ति उत्कट इच्छा मात्र से होती है। डरे तू ही तू पुरुष हो या स्त्री हो, साधु हो या गृहस्थ हो, पढ़ा लिखा हो या अपढ़ हो, बालक हो या जवान हो, कैसा ही क्यों ना हो, वे इच्छा मात्र से परमात्मा को प्राप्त कर सकता है। परमात्मा के सिवाय न जीने की चाहना हो, न मरने की चाहना हो, न भोगों की चाहना हो, न संग्रह की चाहना हो। वस्तुओं की चाहना न होने से वस्तुओं का अभाव नहीं हो जाएगा। जो हमारे प्रारब्ध में लिखा है वह हमारे को मिलेगा ही। जो चीज हमारे भाग्य में लिखी है उसको दूसरा नहीं ले सकता। ये दसमदीय ही तत्परेशाम। हमारे को आने वाला बुखार दूसरे को कैसे आएगा? ऐसे ही हमारे प्रारब्ध में धन लिखा है तो जरूर आएगा, परंतु परमात्मा की प्राप्ति में प्रारब्ध नहीं है। परमात्मा किसी मूल्य के बदले नहीं मिलते। मूल्य से वही वस्तु मिलती है जो मूल्य से छोटी होती है। बाजार में किसी वस्तु के जितने रुपए लगते हैं वह वस्तु उतने रुपयों की नहीं होती। भगवान आज ही मिल सकते हैं। तीन हमारे पास ऐसी कोई वस्तु, क्रिया और पदार्थ है ही नहीं जिससे परमात्मा को प्राप्त किया जा सके।
वह परमात्मा अद्वितीय है, सदैव है, समर्थ है, सब समय में है और सब जगह है। वह हमारा है और हमारे में है। सर्वस्य चा हृदय सन्निविष्ट। गीता पंद्रह पंद्रह। ईश्वर सर्वभूतान आहदेशे अर्जुन तिष्ठति। गीता अठारह इकसठ। वे हमारे से दूर नहीं है। हम चौरासी लाख योनियों में चले जाए तो भी भगवान हमारे हृदय में रहेंगे। स्वर्ग या नरक में चले जाएं तो भी वे हमारे हृदय में रहेंगे। पशु पक्षी या वृक्ष आदि बन जाए तो भी वे हमारे हृदय में रहेंगे। देवता बन जाएं तो भी वे हमारे हृदय में रहेंगे। तत्वज्ञ जीवन मुक्त बन जाएं तो भी वे हमारे हृदय में रहेंगे। दुष्ट से दुष्ट, पापी से पापी, अनुयायी से अनुयायी बन जाए तो भी वे भगवान हमारे हृदय में रहेंगे। ऐसे सबके हृदय में रहने वाले भगवानों की प्राप्ति क्या कठिन होगी? पर जिन्हें की इच्छा, मान की इच्छा, बड़ाई को चार तू ही तू इच्छा, सुख की इच्छा, भोग की इच्छा आदि दूसरी इच्छाएं साथ में रहते हुए भगवान नहीं मिलते। कारण कि भगवान के समान तो भगवान ही है, उनके समान दूसरा कोई था ही नहीं, है ही नहीं, होगा ही नहीं, हो सकता ही नहीं, फिर वे कैसे मिलेंगे? केवल भगवान को चाहना होने से होवे मिलेंगे। अविनाशी भगवान के सामने नाशवान की क्या कौमत है? क्या नाशवान क्रिया और पदार्थ के द्वारा वे मिल सकते हैं? नहीं मिल सकते। जब साधक भगवान से मिले बिना नहीं रह सकते, तब भगवान भी उससे मिले बिना नहीं रहते, क्योंकि भगवान का स्वभाव है ये यथा मां प्रपद्यन्ते तांस्तथैव भजाम्यहम्। गीता चार ग्यारह। जो भक्त जिस प्रकार मेरी शरण लेते हैं, मैं उन्हें उसी प्रकार आश्रय देता हूँ। मान लें कि कोई मच्छर गरुड़ जी से मिलना चाहे और गरुड़ जी भी उससे मिलना चाहें तो पहले मच्छर गरुड़ जी के पास पहुंचेगा या गरुड़ जी भगवान आज ही मिल सकते हैं जब मच्छर के पास पहुंचेंगे? गरुड़ जी से मिलने में मच्छर की ताकत काम नहीं करेगी, इसमें तो गरुड़ जी की ताकत ही काम करेगी। इसी तरह परमात्मा प्राप्ति की इच्छा हो तो परमात्मा की ताकत ही काम करेगी। इसमें हमारी ताकत, हमारे कर्म, हमारा प्रारब्ध काम नहीं करेगा, प्रत्युत हमारी चाहना ही काम करेगी। हमारी चाहना के बिना और किसी चीज की आवश्यकता नहीं है। हम तो भगवान के पास नहीं पहुंच सकते तो क्या भगवान भी हमारे पास नहीं पहुंच सकते? हम कितना हो जोर लगाएं पर भगवान के पास नहीं पहुंच सकते, परंतु भगवान तो हमारे हृदय में ही विराजमान है। हम भगवान को दूर मानते हैं, इसलिए भगवान हमसे दूर होते हैं। द्रौपदी ने भगवान को गोविंद द्वारका बासिन कहकर पुकारा तो भगवान को द्वारका जाकर आना पड़ा। वह यहाँ कहती तो वे चट यहीं प्रकट हो जाते। अगर हम ऐसा छियालीस तू ही तू मानते हैं कि भगवान अभी नहीं मिलेंगे तो वे नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमने आड़ लगा दी। गोरखपुर की एक घटना है, संवत दो हज़ार से पहले की बात है। मैं गोरखपुर में व्याख्यान देता था। वहां सेवाराम जी नाम के एक सज्जन थे जो बैंकॉक में काम रहते थे।
एक दिन मैंने व्याख्यान में कह दिया कि अगर आपका दृढ़ विचार हो जाए कि भगवान आज मिलेंगे तो वे आज ही मिल जाएंगे। उन सज्जन को यह बात लग गई। उन्होंने विचार कर लिया कि हमें तो आज ही भगवानों से मिलना है। वे पुष्पमाला, चंदन आदि ले आए कि भगवान आएंगे तो उनको माला पहनाऊंगा, चंदन चढ़ाऊंगा। वे कमरा बंद करके भगवान के आने को प्रतीक्षा में बैठ गए। सम्यक पर भगवान के आने की संभावना भी हो गई और सुगंध भी आने लगी, पर भगवान प्रकट नहीं हुए। दूसरे दिन उन्होंने मेरे से कहा कि आज आप मेरे घर से भिक्षा लें। मैं कई भगवान आज ही मिल सकते हैं घरों से भिक्षा लेकर पाता था। उस दिन उनके घर गया तो उन्होंने मेरे से पूछा कि भगवान मिलने वाले थे, सुगंध भी आ गई थी, फिर बाधा क्या लगी कि वे मिले नहीं। मैंने कहा कि भाई, मेरे को इसका क्या पता, परंतु मैं तुम्हारे से पूछता हूँ कि क्या तुम्हारे मन में यह बात आती थी कि इतनी जल्दी भगवान कैसे मिलेंगे? वे बोले कि यह बात तो आती थी। मैंने कहा कि इसी बात ने अटकाया। अगर मन में यह बात होती कि भगवान मेरे को अवश्य मिलेंगे, उनको मिलना ही पड़ेगा तो वे जरूर मिलते। भगवान ऐसे कैसे जल्दी मिलेंगे, ऐसा भाव करके तुमने ही बाधा लगाई है। अगर आप विचार कर ले कि भगवान आज मिलेंगे तो वे आज ही मिल जाएंगे, परंतु मन में यह छाया नहीं आनी चाहिए कि इतनी जल्दी कैसे मिलेंगे। भगवान आपके कर्मों से अटकते नहीं। अगर आपके दुष्कर्म से, आठ तू ही तू पाप कर्म से भगवान अटक जाएं तो वे मिलकर भी क्या निहाल करेंगे? परंतु भगवान किसी कर्म से अटकते नहीं। ऐसी कोई शक्ति है ही नहीं जो भगवान को मिलने से रोक दे। वे न तो पाप कर्मों से अटकते हैं, न पुण्य कर्मों से अटकते हैं। वे सबके लिए सुलभ हैं। अगर भगवान हमारे पापों से अटक जाए तो हमारे पाप भगवान से भी प्रबल हुए। अगर पाप प्रबल, बलवान हैं तो भगवान मिलकर भी क्या निहाल करेंगे? जो पाप उनसे ही अटक जाए, दस के मिलने से क्या लाभ? परंतु भगवान इतने निर्बल नहीं हैं जो पाप उनसे अटक जाए। दंड के समान बलवान कोई है नहीं, हुआ नहीं, होगा नहीं, हो सकता ही नहीं। आपकी जोरदार इच्छा हो जाए तो आप कैसे ही हों, भगवान तो मिलेंगे, मिलेंगे, मिलेंगे। उनको मिलना पड़ेगा, इसमें संदेह नहीं है। परमात्मा की प्राप्ति के लिए ही तो मानव जन्म मिला है, नहीं भगवाजाहीन मिल सकते हैं ही तो पशु में और मनुष्य में क्या फर्क हुआ? खाद्य मोदते नित्यान शुनक, शुकर, खर, तेषा में को विशेषो वृत्त रेखा टूटा दोषी, सूकर कुकर ऊंट खर, बड़ पशुवन में चार, तुलसी हरि की भक्ति बिनु, ऐसे ही नर नार। देवता भोग्योनी है। वे भी चाहते हैं कि भगवान हमारे को मिले। देवा अप्यस्य रूपस्य नित्य दर्शन का क्षण, गीता ग्यारह बावन। वे भगवान को चाहते तो हैं, पर भोगों की इच्छा को नहीं छोड़ते। यही दशा मनुष्यों की है। अगर आप हृदय से भगवान को चाहो तो उनको मिलना ही पड़ेगा, इसमें संदेह नहीं है। पर आप ही बाधा लगा दो कि भगवान नहीं मिलेंगे तो फिर वे नहीं मिलेंगे। गीता में साफ लिखा है, अपिचेत सुदुगाचारों भजते माम नय भाक साधुरेव समन्तव्य सम्यग् व्यवसितो हि स।
क्षिप्रं भवति धर्मात्मा शश्वशांति निगच्छति। कौन्तेय प्रतिजानीहि न मे भक्त प्रणश्यति। नौ तीस से इकतीस पचास तू नहीं लू। अगर कोई दुराचारी से दुराचारी भी अनय भक्त होकर मेरा भजन करता है तो उसको साधु ही मानना चाहिए, कारण कि उसने निश्चय बहुत अच्छी तरह कर लिया है। वह तत्काल उसी क्षण धर्मात्मा हो जाता है और निरंतर रहने वाली शांति को प्राप्त हो जाता है। है कुंती नंदन, मेरे भक्त का पतन नहीं होता, ऐसी तुम प्रतिज्ञा करो। तात्पर्य है कि दुराचारी से दुराचारी मनुष्य भी यदि अनन्य भाग हो जाए अर्थात भगवान के सिवाय कोई चाहना न रखे तो उसको भी साधु मान लेना चाहिए, क्योंकि उसने निश्चय पक्का कर लिया है कि भगवान जरूर मिलेंगे। चार आप केवल भगवान को ही इच्छा करो और कोई इच्छा मत करो। न जीने की इच्छा करो, न मरने की इच्छा करो, न मान की इच्छा करो, न बड़ाई को इच्छा करो, न भोगों की इच्छा करो, न रुपयों की इच्छा करो। केवल भगवान आज ही मिल सकते हैं। इक्यावन एक भगवान की इच्छा करो तो वे मिल जाएंगे। कम से कम मेरी बात की परीक्षा तो करके देखो। भगवान आपको मिलते नहीं क्योंकि आप उनको चाहते नहीं। आपके भीतर रुपयों की चाहना हो तो भगवान बीच में कूद कर क्यों पड़ेंगे? संसार में सबसे रही वस्तु रुपया है। रुपयों से रदी चीज दूसरी कोई है ही नहीं। ऐसी रदी चीज में आपका मन अटका हुआ हो तो भगवान कैसे मिलेंगे? रुपए देकर आप भोजन, वस्त्र, सवारी आदि खरीद सकते हो, पर रुपया खुद न तो खाने के काम आता है, न पहनने के काम आता है, न सवारी के काम आता है। तात्पर्य है कि रुपए काम नहीं आते, प्रत्युत उनका खर्च काम आता है। परमात्मा इच्छा मात्र से मिलते हैं, उनको रोकने की ताकत किसी में भी नहीं है। छोटा बालक रोता है तो माँ आ ही जाती है। बालक घर का कुछ भी काम नहीं करता, उल्टे काम बावन तू ही लू करने में आपको बाधा लगाता है, पर जब वह रोने लगता है तब सब घर वाले उसके पक्ष में हो जाते हैं। सास ससुर, देवर जेठ सभी कहते हैं कि बहू बालक रो रहा है, उसको उठा ले। माँ को सब काम छोड़कर बालक को उठाना पड़ता है। बालक का एकमात्र बल रोना ही है। बालाना रोदन बल्लम, रोने में बड़ी ताकत है। आप सच्चे हृदय से व्याकुल होकर भगवान के लिए रोने लग जाओ तो जितने भगवान के भक्त हुए हैं, संत महात्मा हुए हैं, वे सब के सब आपके पक्ष में हो जाएंगे और भगवान को उल्लाहना देंगे कि आप मिलते क्यों नहीं। वे ही भगवान के सास ससुर आदि हैं। वास्तव में भगवान मिले हुए ही हैं। आपकी सांसारिक इच्छा ही उनको रोक रही है। आप रुपयों की इच्छा करते हो, भोगों की इच्छा करते हो तो भगवान उनको जबरदस्ती नहीं छुड़ाते। अगर आप सांसारिक इच्छाएं छोड़कर केवल भगवान आज ही मिल सकते हैं, तीन भगवान को ही चाहो तो आपको कौन रोक सकता है? आपको बाधा देने की किसी की ताकत नहीं है। अगर आप भगवान के लिए व्याकुल हो जाओ तो भगवान भी व्याकुल हो जाएंगे। आप संसार के लिए व्याकुल हो जाओ तो संसार व्याकुल नहीं होगा। आप संसार के लिए रो तो संसार राजी नहीं होगा, पर भगवान के लिए रो तो वे भी रो पड़ेंगे। बालक सच्चा रोता है या झूठा, यह माँ ही समझती है।
बालक के आंसू तो आए नहीं, केवल ऊँ करता है तो माँ समझ लेती है कि यह ठगाई करता है। अगर बालक सच्चाई से रो पड़े, उसके सांस ऊंचे चढ़ जाए तो माँ सब काम भूल जाएगी और चट उसको उठा लेगी। अगर माँ उस बालक के पास न जाए तो उस माँ को मर जाना चाहिए, उसके जीने का क्या लाभ। ऐसे ही सच्चे हृदय से चाहने वाले को भगवान न मिले तो भगवान को मर जाना चाहिए। पर तू नहीं तू एक साधु थे। उनके पास एक आदमी आया और उसने पूछा कि भगवान जल्दी कैसे मिलें। साधु ने कहा कि भगवत ताकत न चाहना होने से मिलेंगे। उसने पूछा कि उत्कट चाहना कैसी होती है? साधु ने कहा कि भगवान के बिना रहा न जाए। वे आदमी ठीक समझा नहीं और बार बार पूछता रहा कि उत्कट चाहना कैसी होती है। एक दिन साधु ने उस आदमी से कहा कि आज तुम मेरे साथ नदी में स्नान करने चलो। दोनों नदी में गए और स्नान करने लगे। उस आदमी ने जैसे ही नदी में डुबकी लगाई, साधु ने उसका गला पकड़कर नीचे दबा दिया। वह आदमी थोड़ी देर नदी के भीतर छटपटाया, फिर साधु ने उसको छोड़ दिया। पानी से ऊपर आने पर वह बोला कि तुम साधु होकर ऐसा काम करते हो, मैं तो आज मर जाता। साधु ने पूछा कि बता, तेरे को क्या याद आया? माँ याद आई, बाप याद आया, धन याद आया या स्त्री पुत्र याद आए? वह बोला कि महाराज, मेरे तो प्राण निकले जा रहे थे, याद किसकी भगवान आज ही मिल सकते हैं पराती। साधु बोले कि तुम पूछते थे कि उत्कट अभिलाषा कैसी होती है, उसी का नमूना मैंने तेरे को बताया है। जब एक भगवान के सिवाय कोई भी याद नहीं आएगा और उनकी प्राप्ति के बिना रह नहीं सकोगे, तब भगवान मिल जाएंगे। भगवान की ताकत नहीं है कि मिले बिना रह जायूं। भगवान कर्मों से नहीं मिलते। कर्मों से मिलने वाली चीज नाशवान होती है। कर्मों से धन, मान, आदर, सत्कार मिलता है। परमात्मा अविनाशी है। वे कर्मों का फल नहीं है, प्रत्युत आपकी चाहना का फल है। परंतु आपको परमात्मा के मिलने की परवाह ही नहीं है, फिर वे कैसे मिलेंगे? भगवान मानो कहते हैं कि मेरे बिना तेरा काम चलता है तो मेरा भी तेरे बिना काम चलता है। मेरे बिना तेरा काम अटकता है तो मेरा काम भी तेरे बिना अटकता है। तू मेरे बिना नहीं रह सकता तो मैं भी तेरे बिना नहीं रह सकता। छप्पन को ही तू आप में परमात्मा प्राप्त की जोरदार इच्छा है ही नहीं। आप सत्संग करते हो तो लाभ जरूर होगा। जितना सत्संग करोगे, विचार करोगे, उतना लाभ होगा, इसमें संदेह नहीं है। परंतु परमात्मा की प्राप्ति जल्दी नहीं होगी, कई जन्म लग जाएंगे तब उनकी प्राप्ति होगी। अगर उनकी प्राप्ति की जोरदार इच्छा हो जाए तो भगवान को आना ही पड़ेगा। वे तो हरदम मिलने के लिए तैयार हैं। जो उनको चाहता है उसको वे नहीं मिलेंगे, जो फिर किसको मिलेंगे? इसलिए हे नाथ, हे मेरे नाथ कहते हुए सच्चे हृदय से उनको पुकारो।
सच्चे हृदय से प्रार्थना, जब भक्त सच्चा गाय है तो भक्तवत्सल कान में बह पहुंच झट ही जाए है। भक्त सच्चे हृदय से प्रार्थना करता है तो भगवान को आना ही पड़ता है। किसी की ताकत नहीं जो भगवान को रोक दे। जिसके भीतर एक भगवान के सिवाय अन्य कोई इच्छा भगवान आज ही मिल सकते हैं। सत्तावन नहीं है, न जीने की इच्छा है, न मरने की इच्छा है, न मान की इच्छा है, न सत्कार की इच्छा है, न आदर की इच्छा है, न रुपयों की इच्छा है, न कुटुंब की इच्छा है। उसको भगवान नहीं मिलेंगे तो क्या मिलेगा? आप पापी हैं या पुण्यात्मा हैं, पढ़े लिखे हुए हैं या अपढ़ हैं, इस बात को भगवान नहीं देखते। वे तो केवल आपके हृदय का भाव देखते हैं। रहती न प्रभु चित चूकिए की करत सुरती सय बार ये कौन। मानस बाल उनतीस तीन। वे हृदय की बात को याद रखते हैं, पहले किए पापों को याद रखते ही नहीं। भगवान का अंतकरण ऐसा है जिसमें आपके पाप छपते ही नहीं, केवल आपकी अनन्य लालसा छपती है। भगवान कैसे मिलें, कैसे मिलें? ऐसी अनन्य लालसा हो जाएगी तो भगवान जरूर मिलेंगे, इसमें संदेह नहीं है। आप और प्रथम तू ही लू कोई इच्छा न करके केवल भगवान की इच्छा करके देखो कि वे मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं। आप करके देखो तो मेरी भी परीक्षा हो जाएगी कि मैं ठीक कहता हूँ कि नहीं। मैं तो गीता के बल पर कहता हूँ। गीता में भगवान ने कहा है, ये यथा मां प्रपद्यन्ते तांस्तथैव भजाम्यहम्। चार ग्यारह। जो भक्त जिस प्रकार मेरी शरण लेते हैं, मैं उन्हें उसी प्रकार आश्रय देता हूँ। हमें भगवान के बिना चैन नहीं पड़ेगा तो भगवान को भी हमारे बिना चैन नहीं पड़ेगा। हम भगवान के बिना रोते हैं तो भगवान भी हमारे बिना रोने लग जाएंगे। भगवान के समान सुलभ कोई है ही नहीं। भगवान कहते हैं, अनयचेतः सतम यो मा स्मरति नित्यश तस्था सुलभ पार्थ नित्य युक्तस्थ योगिन। गीता आठ चौदह। हे पृथानंदन, अनयचित वाला जो मनुष्य मेरा नित्य निरंतर स्मरण करता है, भगवान आज ही मिल सकते हैं। उनसठ उस नित्य निरंतर मुझ में लगे हुए योगी के लिए मैं सुलभ हूँ, अर्थात उसको सुलभता से प्राप्त हो जाता हूँ। भगवान ने अपने को तो सुलभ कहा है, पर महात्मा को दुर्लभ कहा है। बहुन जन्म नामन्ते ज्ञानवान म प्रपद्यते। वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभ। गीता सात उन्नीस। बहुत जन्मों के अंतिम जन्म में अर्थात मनुष्य जन्म में सब कुछ परमात्मा ही है। इस प्रकार जो ज्ञानवान मेरे शरण होता है वह महात्मा अत्यंत दुर्लभ है। हरि दुर्लभ नहीं जगत में, हरिजन दुर्लभ होए। हरिहेर या सब जग मिले, हरिजन का एक होए। भगवान के भक्त तो सब जगह नहीं मिलते, पर भगवान सब जगह मिलते हैं। भक्त जहाँ भी निश्चय कर लेता है, भगवान वहीं प्रकट हो जाते हैं। साठ लू ही लू आदि अंत जनवरी अनंत के सारे कारज सोए। जेह जिबुरना चौधरे तेह ढिग पर गंट होत। प्रहलादनी के लिए भगवान खंभे में इनसे प्रकट हो गए। प्रेम बद प्रहलाद को जिन पहनते परमेश्वर उकाड़े। कवितावली सात एक सौ सत्ताईस। भगवान सबके परम सुहृद हैं। वे पापी दुराचारी को जल्दी मिलते हैं। माँ कमजोर बालक को जल्दी मिलती है।
एक माँ के दो बेटे हैं। एक बेटा तो समय पर भोजन कर लेता है, फिर कुछ नहीं लेता और दूसरा बेटा दिन भर आता रहता है। दोनों बेटे भोजन के लिए बैठ जाए तो माँ पहले उसको रोटी देगी जो समय पर भोजन करता है, क्योंकि वे भूखा उठ जाएगा तो शाम तक खाएगा नहीं। दूसरे बेटे को माँ कहती है कि तू ठहर जा, क्योंकि वह तो बकरी की तरह दिन भर चरता रहता है। दोनों एक ही माँ के बेटे हैं, फिर भी माँ पक्षपात करतो है। इसी भगवान आज ही मिल सकते हैं। दर तरह जो एक भगवान के सिवाय कुछ नहीं चाहता, उसको भगवान सबसे पहले मिलते हैं, क्योंकि वे भगवान को अधिक प्रिय है। वह एक भगवान के सिवाय अन्य किसी को अपना नहीं मानता। वह भगवान के लिए दुखी होता है तो भगवान से उसका दुख सहा नहीं जाता। कोई चार पांच वर्ष का बालक हो और उसका माँ से झगड़ा हो जाए तो माँ उसके सामने ढीली पड़ जाती है। संसार की लड़ाई में तो जिसमें अधिक बल होता है वह जीत जाता है, पर प्रेम की लड़ाई में जिसमें प्रेम अधिक होता है वह हार जाता है। बेटा माँ से कहता है कि मैं तेरी गोदी में नहीं आऊंगा, पर माँ उसकी गरज करती है कि आ जा, आ जा बेटा। माँ में यह स्नेह भगवान से ही तो आया है। भगवान भी भक्त की गरज करते हैं। भगवान को जितनी गरज है उतनी गरज दुनिया को नहीं है। माँ को जितनी गरज होती है उतनी बालक को नहीं होती। धर तू ही तू बालक तो माँ का दूध पीते समय दांत उनसे काट लेता है, पर माँ क्रोध नहीं करती। अगर वह क्रोध करे तो बालक जी सकता है क्या? माँ तो बालक पर कृपा ही करती है। ऐसे ही भगवान हमारी अनंत जन्मों की माता है। वे भक्त की उपेक्षा नहीं कर सकते। भक्त को वे अपना मुकुट मणि मानते हैं। हैं तो हूँ भक्तन को दास, भगत मेरे मुकुट मणि। भक्तों का काम करने के लिए भगवान हरदम तैयार रहते हैं। जैसे बच्चा माँ के बिना नहीं रह सकता और माँ बच्चे के बिना नहीं रह सकती, ऐसे ही भक्त भगवान के बिना नहीं रह सकता और भगवान भक्त के बिना नहीं रह सकते। नोट अध्याय स्वामी श्री रामसुखदासजी महाराज के नित्य प्रातः पाँच बजे के प्रवचन सुनने के लिए इस वेबसाइट पर संपर्क करें।